नमस्कार मैं दीवक कुमारती बारी स्वागर करता हूँ आपका वीवीटी 24 न्यूज में खबर जनपर जनपूर उत्रप्रदेश से है आज दिना हो पहानी देशक द्वारा सोशल मेडिया प्लेटफार्म के माध्यम से साइबर जागुरूप दीवस का आयोजन किया गया जि थी साइबर क्राइम से कैСे बचाव किया जाए इस संबंद में जनता से चर्चा किया सोशल मीडिय की बात कर रहा है। इसमें आपके पास साइबर बूलिंग भी होती है लोगों को परिशान किया था हैите कहासकर मेलाओं को जो है जहां पे आपकी जो भी पहचान है उसको गुट रखी जाएगी और आप एक help line है 155-260 वहाँ पे भी अपने information को आप वहाँ पे भी share कर सकते हैं गर आपके साथ किसी तरह का भी cyber अपराद हो रहा है एक Twitter पे और Facebook पे भी आपको एक मिलेगा cyber dose एक यह ऐसा पेज है जहां पे आपको cyber related सारी information मिलती रहेंगी आप इसको भी इस्तमाल कीजिए इसके तुरू आप थोड़ा जावरूख हो सकते हैं और social media को अच्छे से इस्तमाल करें यही मेरा आपको सुझाओ है अब हम आते हैं अपने दूसरी बिंदू पे जिस जो है OLX और Facebook से लेटेड बिक्री आजकल बढ़ने लगी है लोग अपने कुछ भी समान होता है इसको बेचने के लिए OLX पे इस्तमाल करते हैं और Facebook का इस्तमाल करते हैं इसमें एक ट्रेंड देखने को मिला है कि नौदली क्या होता है कि कोई अपने आख को एरफोर्स का या आर्मी का आफिसर बताता है और वो बोलता है कि हम यह चीज को बेचना चाहरे हैं और क्योंकि हम यहां से शिफ्ट हो कहीं और जा रहे हैं जो कि प्राइस हो इतना कम देज डालते हैं कि लोगों को लगता है कि यह बहुत अच्छी डील है और वो एरफोर्स या फिर एक आर्मी के रिस्पेक्ट के नाम से उस परसन पर ट्रस्ट बेकर लेते हैं लेकिन यहीं पर वो जहसे ना जाते हैं जैसे ही वो उस आदमी से बात करते हैं उस पर एक विश्वास बना लेते हैं तो जो चीज फिजिकल वेरिफिकेशन हमने कहते हैं कि जो हम भूत इक निरिक्षन करते हैं चीजों का वह वह ना होके हर चीज जो है ऑनलाइन हो जाती है, हर चीज एक वर्चुल वर्ड में हो जाती है, हम फोन पर विश्वास करके उनके हम पैसे ट्रांसफर करना शुरू कर देते हैं, वो चोटे-चोटे अमॉन मांगते हैं कि पहले 20,000 वेज दीजे, पहले 40,000 वेज दीजे, और हम विश्वा झाल